Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Punjab Public Service Commission PPSC की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये वैकेंसी इनवाइट की गई है ये आपके नायब तहसीलदार पोस्ट के लिए रहेगी और आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन, जो कि एडवर्टाइजमेंट नंबर 15 है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको वैकेंसीज की डिटेल आपको कैटेगरी वाइज देखने को मिल जाएगी। सबसे स्टार्टिंग में ही यहाँ पर आपको सैलरी मिलेगी जो कि पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये है। साथ में फ्रेंड्स ग्रेजुएट डिग्री आपके पास होनी चाहिए, पंजाबी एज ए सब्जेक्ट आपके पास मैट्रिक लेवल या उसके इक्विवेलेंट लेवल में होनी चाहिए और ये आपकी जो क्वालिफिकेशन है या फिर जो भी क्राइटेरिया है ये आपका यहाँ पर कंप्लीट होगा आठ एक दो हज़ार इक्कीस को। एज क्राइटेरिया एक एक दो हज़ार इक्कीस को काउंट होगा, अठारह से सैंतीस साल आपका एज क्राइटेरिया यहाँ पर रहेगा। इसके लिए फ्रेंड्स जो इसका ऑनलाइन पोर्टल है वो 8 जनवरी 2021 से 15 जनवरी 2021 तक ओपन रहेगा और आप इसमें अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिल करेंगे इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट मिल सके। बात करते हैं इसके ऑनलाइन पोर्टल की, तो ये इसका ऑनलाइन पोर्टल है जहां पर फ्रेंड्स आपको नीचे आपको आना होगा, आपको अप्लाई का लिंक मिल जाएगा। आप इस सेक्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहां पर फ्रेंड्स देखिए, ज़्यादातर कैंडिडेट को प्रॉब्लम आती है kindly open website in new browser. अब होता यह है कि मान लीजिए आपने कभी इस आपने इस वेबसाइट को ओपन कर लिया अपने ब्राउजर में और आपने बैक कर दिया, तो आपको करना क्या होगा, आपको उस हिस्ट्री को डिलीट करना होगा जब ये फाइल आपकी ओपन हुई है। तो उस हिस्ट्री को आप यहाँ पर आकर डिलीट कर सकते हैं। हिस्ट्री में जाकर आपको यहाँ पर फ्रेंड्स जो आपकी हिस्ट्री है वो आप डिलीट कर देंगे और डिलीट करने के बाद फ्रेंड्स जब दोबारा से आप इसमें लॉगिन करेंगे तो आपको ये ऑटोमेटिक यहाँ पर शो करने लगेगा। वो आपकी फ्रेंड्स ओपन हो जाएगी और प्रीवियस जो भी वैकेंसीज हैं PPSC की, उसमें जो कमेंट्स ज़्यादातर आए हैं कैंडिडेट्स के, उसके अकॉर्डिंग मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। अपनी कुकीज़ को आप जो है यहाँ पर डिलीट कर सकते हैं या फिर आप दोबारा से ब्राउजर को बंद करके दोबारा से स्टार्ट कीजिए और कहीं पर भी आपके और अदर ब्राउजर में ये आपकी ओपन नहीं होनी चाहिए। सबसे पहले आपको पोस्ट सेलेक्ट करनी है, नायब तहसीलदार की पोस्ट है तो आप इसी को सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद यहाँ पर आपको बेसिक जानकारी फिल करनी है। सबसे पहले आप एंटर करेंगे आपका नाम, इसके बाद आप एंटर करेंगे आपका फादर नेम और इसके बाद आप एंटर करेंगे यहाँ पर मदर नेम। इसके बाद आपका डीओबी सेक्शन है तो डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो उस कैलेंडर पर जाकर आप उसको सेलेक्ट कर लेंगे। ये सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स आपका जो एज क्राइटेरिया है वो 1 जनवरी 2020 को काउंट होकर आ जाएगा। आपका जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना है और आपकी जो भी active and valid mail ID है वो आप यहाँ पर फिल करेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये बेसिक डिटेल फिल करने के बाद अब आपका आएगा एड्रेस सेक्शन। तो मेलिंग एड्रेस, आपका जो भी पूरा एड्रेस है वो आप यहाँ फिल कर सकते हैं। आपकी सिटी क्या है वो आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। इसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है ये आपको फिल करना है। आपका स्टेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है और इसके बाद आपको आपका पिन कोड नंबर यहाँ पर देना होगा।
इसके बाद है मोबाइल नंबर, तो आपको एक एसएमएस आपके मोबाइल नंबर पर सेंड किया जाएगा, इसलिए आपका active and valid mobile number आप यहाँ फिल करेंगे। और अगर आपका यहाँ पर कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट सेम है तो सेम एस पर आप क्लिक कर देंगे, ये ऑटोमेटिक कॉपी हो जाएगा। तो ये आपका एड्रेस सेक्शन है, ये अपने अकॉर्डिंग आप फिल कर सकते हैं। इसके बाद नेशनलिटी आपको सेलेक्ट करनी है। अगर फ्रेंड्स आप अदर सेलेक्ट करते हैं फिर आपको नेशनलिटी सेलेक्ट करनी होगी। अब आपका डोमिसाइल क्या है, पंजाब है तो आप पंजाब सेलेक्ट करेंगे, अदर है तो अदर सेलेक्ट करेंगे। अब पंजाब में अगर आप हैं तो आपको यहाँ पर कैटेगरीज के ऑप्शन मिल जाते हैं, तो आप यहाँ पर कोई भी कैटेगरी जो भी आप चूज करना चाहें वो कर सकते हैं। अगर आपको एज रिलैक्सेशन चाहिए तो किस कैटेगरी के अंदर चाहिए वो आपको सेलेक्ट करनी होगी। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नीचे आपकी जो कैटेगरी ऑफ फीस है वो आपको सेलेक्ट करना है, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे, आपकी फीस आ जाएगी। अगर फ्रेंड्स आप कैटेगरी यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं डोमिसाइल अदर स्टेट, मतलब आप पंजाब के निवासी नहीं है तो सिर्फ जनरल आपका यहाँ काउंट होगा। और इस ऑप्शन में आपको अगर स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद आपको फीस यहाँ पर जनरल की या फिर S C S T all state या फिर यहाँ पर वाल्मीकि या इससे क्या ऑल स्टेट आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपका एप्लीकेबल होगा। आपकी जो अमाउंट ऑफ फीस है वो आपको शो करेगी यहाँ पर। तो अदर स्टेट कैंडिडेट भी एलिजिबल है, आप पंजाब के निवासी हैं तो भी एलिजिबल है, बस यहाँ पर Punjabi language as a subject होनी चाहिए। अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो यस कर सकते हैं। और इसके बाद आपके टाइप ऑफ डिसेबिलिटी आपको सेलेक्ट करनी है, स्क्राइब चाहिए नहीं चाहिए वो आपको बताना है, नहीं तो आप इसमें नो कर देंगे। एक्स सर्विसमैन अगर आप हैं तो यस कर सकते हैं। आपका date of enrolment, date of release, आपका टोटल सर्विस जो पीरियड जो है ईयर और मंथ में आपको यहाँ पर फिल करना है, नहीं है आप इसमें भी नो कर सकते हैं। अब है आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स, तो यहाँ पर देखिए आपको क्वालिफिकेशन में सबसे पहले ईयर ऑफ पासिंग देना है और यह है डिटेल आपकी मैट्रिक की। इसके बाद आपको देना है यहाँ पर बोर्ड का नाम और इसके बाद आपको देना है यहाँ पर आपका परसेंटेज क्राइटेरिया, तो ये आप यहाँ फिल कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर है आपका ग्रेजुएशन जो कि मैंडेटरी है। इसमें फ्रेंड्स देखिए क्वालिफिकेशन डिटेल्स, ग्रेजुएशन सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद क्वालिफाइड डिग्री का नाम क्या है तो वो आप यहाँ पर देखिए graduate from a recognised university of institution, ये आप सेलेक्ट करेंगे। आपकी डिग्री कंप्लीट है नहीं है तो यस का ऑप्शन आपका ऑटोमेटिक रहेगा। आपका है यहाँ पर ईयर ऑफ पासिंग या फिर रजिस्टर्ड का, तो आपका जो भी ईयर ऑफ पासिंग है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। आपका जो यहाँ पर बोर्ड यूनिवर्सिटी का नाम है वो आप देंगे। आपकी परसेंटेज आप यहाँ एंटर करेंगे। अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो आप नो पर रहने दें, अगर कोई एक्सपीरियंस है तो आप यस कर सकते हैं और आपका टोटल एक्सपीरियंस कितना है ईयर्स में वो आप यहाँ प्रोवाइड करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप ऐड करना चाहें तो आप यहाँ पर ऐड इसको कर देंगे। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए कोई और अदर एक्स्ट्रा ऑप्शन नहीं मिलेगा, मतलब ग्रेजुएशन ही यहाँ पर आपका मैंडेटरी रहता है। इसके बाद है पंजाबी लैंग्वेज आपके पास, क्योंकि मैट्रिकुलेशन लेवल में आपके पास होनी चाहिए इसलिए आप यस करेंगे। अगर आप सिख माइग्रेंट हैं तो आप यस या नो कर सकते हैं। गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं तो आप यस या नो कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको किसी भी पब्लिक सर्विस कमीशन से, यूपीएससी से आपको पेपर देने से, एग्जाम देने से डिस्क्वालीफाई किया है, आपके खिलाफ कोई भी क्रिमिनल केस है, वो आप यहाँ पर बता सकते हैं। आप यहाँ पर जो भी क्वालिफिकेशन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो फुलफिल करते हैं तो आप यहाँ पर यस करेंगे। अब आपको यहाँ पर फोटो एंड साइन अपलोड करने हैं तो फोटोग्राफ और साइन का साइज 10 से 40 केबी का रहेगा, जेपीजी फॉर्मेट में आपको ये अपलोड करना होगा। तो चूज फाइल पर क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ से अपलोड कीजिए। अपलोड होने के बाद फ्रेंड्स देखिए आपको यहाँ पर आपकी फाइल अपलोड हो जाएगी। इसके बाद पेमेंट ऑप्शन है तो ऑफलाइन मोड में आप पेमेंट कर सकते हैं, अगर आपका एप्लीकेबल नहीं हुआ तो आप नॉट एप्लीकेबल भी कर सकते हैं। तो आपको ऑफलाइन मोड सेलेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपके पासवर्ड का। तो देखिए पासवर्ड आपका कैसा आपको चाहिए, तो पासवर्ड आपको यहाँ पर देखिए कुछ भी टाइप करने पर एक एरर आएगा, वो एरर मैं शो कर देता हूँ आपको। तो यहाँ पर 8 से 20 कैरेक्टर का आपका पासवर्ड होगा। स्पेशल कैरेक्टर जो आपको यहाँ दिए गए हैं आप यूज कर सकते हैं। न्यूमेरिकल वैल्यू 0 से लेकर 9 तक आप यूज कर सकते हैं और कोई भी अपर केस ए से लेकर जेड तक आप वो यूज करेंगे इस पासवर्ड में। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, इन चीज़ों को आपको इंक्लूड करना है अपने पासवर्ड में, तभी आपका जो पासवर्ड है वो वेरीफाई होगा। ये डिटेल्स एंटर करने के बाद ही फ्रेंड्स आप यहाँ से इसको सबमिट कर सकते हैं और सबमिट करने के बाद ही फ्रेंड्स आगे की जो प्रोसेस है वो आप कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा, आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। अब जो पेमेंट है उसकी लास्ट डेट आपको यहाँ पर दी गई है और इसके बाद आप यहाँ पर अपना जो चालान है वो जनरेट कर सकते हैं। साथ में फ्रेंड्स अगर आपका एप्लीकेशन फॉर्म में आपको कोई एडिट करना है तो आप दिए गए इस लिंक पर भी क्लिक करके अपना जो भी डिटेल्स है उसको आप एडिट कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर दिया गया है, आपका जो पासवर्ड है वो आपको यहाँ पर फिल करना है और कैप्चा कोड डालकर सबमिट करना है। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इस चालान की जो कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का है। तो आपको आपके नज़दीकी बैंक की शाखा में जाना है और वहां पर जाकर अपने पेमेंट को कंफर्म करना है। और पेमेंट कंफर्म होने के बाद जैसा मैंने अभी कहा कि आपको एडिट पर जाना है और उसके बाद आपको लॉगिन करना है अपने रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ और आपके पासवर्ड के साथ। और इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है वो कंप्लीटली आपका कंप्लीट हो जाएगा और फाइनल प्रिंट आउट आप निकालकर अपने पास रख लेंगे फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो फ्रेंड्स इससे रिलेटेड गाइडलाइन आपको फ्रेंड्स इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी दी गई है, आप यहां पर गाइडलाइन भी चेक कर सकते हैं और गाइडलाइन चेक करने के बाद आप यहां पर आपकी डिटेल्स को फाइनल चेक भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहां पर जो भी ये वैकेंसी है PPSC के नायब तहसीलदार की, इससे रिलेटेड जानकारी मैंने आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की हुई है, वहां पर जाइए, डिटेल्स को चेक कीजिए। आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं और वहां पर आपको अप्लाई का लिंक भी मिल जाएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel and last. Thanks for watching.